खरीद न पाई एमेले तो भड़क रही है पीजेपी पीएम बनने पर भी खुश्या मना न पा रही पीजेपी मोधी मोधी के नारे अब लगा न पा रही पीजेपी राम लला का चल्बी चंदा चोरों को न छोड़ेगा अभी तो 303 से 240 आई बीजेपी फिर भी कुद्रत के स समझना पाई बीजेपी सी बात है बात ये जन्ता पार्टी अपनी ताना शाही दिखा रही है जब एडी से काम नहीं बंद परा जब उन्हें लगने लगा कि बिलकुल करीब करीब बेल मिल चुकी है बिलने वाली है नमस्कार मैं हूँ राहूल टाकू मेरे पीछे आप भीर देख सकते हैं प्रदर्शन कारियों की यह है केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ और उनकी जेल से रहाई को इमाम को लेकर यहां लोग एकट्टा हुए हैं जिसमें जाहतर आमादू पार्टी के समर तक आमादू है जिसमें लिखा तानशाही बंद की दिये जैसे यहां इन भाई के में लिखा हुआ है कि EDCBI का दुर्पयोग बंद करें ऐसे ही तमाम तक्तियां और पोस्टर को लेकर यहां पर आमादू पार्टी के समर्थक केजरिवाल के चाहने वाले और यहां जो तमाम प्रदर्शन उठा रहे हैं केजरिवाल की ग्रफतारी को लेकर मैं इस वक्त मौझूद हूँ दिल्ली में जो आमादू पार्टी का कारेला हैं वहां पर मौझूद है वहां पर जो एक मंद से जो आमादू पार्टी के नेता हैं वो अपने जो कारे करता हैं उन्हें संबोदित कर रहे है और उन्हें अपना जो बात है वो कारकटाओं के सामने रख रहे हैं किस तरीके से उनको बता रहे हैं कि केजरी वाल की जो ग्रफतारी है वो बिल्कुल नाजाइज है और बिल्कुल बे बुनियाद मामलों को लेकर ऐसे आरोप लग रहा है कि उनको केजरी एडी और सीबी आई के दुआरा ग्रफतार किया गया है शराब बोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग केस में अब यहां तमाम लोगों से बात करेंगे कि यह किस लिए यहां पर क्या चाहते हैं क्या या क्या दिखा रहे हैं मोदी जी सुनना तो पड़ेगा देश की जनता जब एक सड़को पर उतरे कि तो आप देखिए रहे हैं देश की जनता ने उनको 303 से 240 पर दो लादिया है अगर अब भी उन ने सुते हैं तो अगली बार उनको पता चल जागा क्या हुआ तो यहां पर आप देख सकते हैं किस तरीके से नारेवाजी भी हो रही है यह भी जर आप यहां पर देख सकते हैं इन कि परिज़न से कुछ हासिल होगा जैसे कि आप सब जानते हैं कि जब तक अभी तक हमारा कुछ भी ऐसा नहीं निकला है आपने अर्विन जी को अंदर कर रखा है, मनीश शोदिया जी को अंदर कर रखा है, सदिंदर जैन जी को अंदर कर रखा है, तो यह गलत है, जब तक E.D. और C.B.I. को जब तक कोई पूफ ही नहीं, इनकी पास कुछ है नहीं, तो उन्होंने हमारे नेताओं को क्यो को अंदर कर रखा है, ताना शाहिए, बिल्कुल ताना शाहिए, यह बिल्कुल बीजेपी की और मोदी सरकार की ताना शाहिए, कि अपने उनके अंदर E.D.C.B.I. आती है, तो उनको इनके हमारे पीछे लगा दिया, हमारे पार्टी के सबी नेताओं के पीछे लगा रखा ह है, तो जब तुम्हारे पास कुछ है ही ने, तो तुमने के इस बेस पे पीछे लगा रखा है, चलिए, तो यहां और भी तमाम लोग हैं, जिन से हम बात कर रहे हैं, मैं आप इदर आईए, मैं आपका नाम क्या है, जी मैं हुदासरी वाला हूँ, इतनी हुमस है, गर्मी मे आप पूरा पसीनों से पूरा ये लवरेज हो गई है, पसीने में तल है, ये प्रदर्शन चल रहा है, क्यों? प्रोटेस्ट करना हमारा सविधानिक हाक है, हम अर्विन केजीवाल जी की रहाई चाते हैं, उनको राउस एविन्यू कोट से जब बेल मिल चुकी थी, तो उसके पहले तो एडियाई ने हाई कोट जाके उस बेल और पे स्टे लगवाया, उसके बाद जब सुप्रीम कोट क एक कारिकरम किया था, उसके बावजूद एक जिसे कहते हैं, एक रुपे का भरष्टचा जाओ, वो थाबित नहीं कर पाए, प्रोसीज ओफ क्राइम इस्टैबलिश नहीं हुए, उनके खिलाफ एक रुपे की भी कोई करप्शन चार्जिस नहीं हैं, बावजूद उसके, आप देख रहे हैं किस तना से तमाम आवांधी पार्टी के नेताओं को इस केस में फसाया गया है, बंक किया गया है, मनी सुसोंदिय जी आज भी बने, डॉक्टर सेदेंदर जेन को अभी तक नहीं छोड़ा है, हमें पूरा का पूरा यकीन है कि सुप्रीम कोट से और तमा हिंदुस्तान के लिए एक काम का रहमत का एक डेवलपमेंट मॉडल लेके आता है, मतलब जो हाई कोट का फैसला आने से पहले जब सी बी आई ने उनकी गरफतारी की, उसे आप नाजाय स्थेहरा रहे हैं, जी बिलकुल नाजाय से, उसी रात को सी बी आई रातो रात आती ह उनको उठा के ले जाती है, उनकी पहले तो पांच देन की डिमान मान रहे हैं एक पारिशान करने की मन्शा है, परिशान करने का तरीका है, आम आपनी पार्टी जुकने वाली नहीं है भाती जंदा पार्टी के सामने, और हमें पूरा यकीन है कि बहुत जल अर्वन पर देश में उभरते वे ऐसे नेता है जो मोधी जी को सीधे सीधे चुनोती दे रहे थे और भारती जन्ता पाइटी को लगया था कि अगर केजरीवाल बाहर रहेंगे तो बहुत बड़ा ये नुकसान करेंगे भारती जन्ता पाइटी को राजनितिक रूप से इसलिए उनको गुमागे, फिरागे, एडी, सीपियाई, तमाम एजेंसिया, इनके हजारों हाद है, भाजकापेग, सब को मिला जुला के केजरिवाल को अरेश कर लिया है, लेकिन जीत सच्चाई की होगी, परमपिता परमेश्वर के आजिरवाद से, केजरिवाल बहुत जल् लोग यहाँ पर रिकटे हुए है, बहुत धन्यवाद आपका, चलिए, यह कह रहा है, कि इन्हें उम्मीद है, जल्दी केजरिवाल की रहाई होगी, ऐसे कुछ इन भाज साब ने रखा, एडी, सीबियाई का दुरू बंद करो, यह शक्स है, केजरिवाल को रहा करो, इनके तो खुद इन्होंने चोर बताया, अब यह चोर की बात पर विश्वास करते हैं, अगर कोई है सही आदम, उसके बयान को लेना चाहिए, पहले डराते हैं, कौन-कौन है चोर? इन्होंने खुद बतायी, सीबियाई ने, जिनके बयान पर अरेश्ट किया है, उन्होंने खु इसे ठमाम आरफ लगाती है, अमादी पार्टी की समझोता हो गया है, जो गवाब बने है, सरकारी गवाब बनाके उन्हें गवाब बनाए गया है, इस चलिए कुछ और लोगों से भी बात कर लेते हैं, यह बाइस साब बोलना है कि बात नहीं, यह अपने नेताओं को जहां सुनेंगे और यहां और भी लोग हैं, उन्से भी बात करते हैं, यहां पर एक क्या रणनीती बन रही है, सर्थ, क्या रणनीती बनाए है, अब आपको चमकार, अभी हम अंगो अलन के आपके परद्रसन करेंगे, और मुखाले के तरफ जाएंगे, जिससे की ताना साहे को य इडी और सीवियाई को जो दुर्पियों किरा जा रहा है, उसका इने जवाब देना पड़ेगा, अर्विन केजरिवाल जी जेल से बाहर आएंगे, यही का हुआँगे, आएंगे क्यों नहीं आएंगे, अच्छी तरह आएंगे और पूरे जो, लेकिन जिस तरह हाई कोट क जब से देशा जा दुआ है, कि एक कोट जबाना ते रहा है, दूसरा इष्टे दे रहा है, यह सब मिली भगत है भाजबा की, भाजबा के सब प्यादे बैठे वे उपर, जिसको चाहे उसको बाजबा करा ले काम को, और अर्विन केजरिवाल तो वो आंदी है, इसे कोई न पड़ेगी एक दिल, जो CBI दो जार आट में आरुशी मदर केस हुआ था, आपको याद होगा, वो CBI आज तक उसको शॉल्ट नी कर पाई, तो इस केस को क्या देखेगी, जिसको राजबेनी कोर्ट में, एडी देख रही है, इतने टाइम्स है, CBI तो वैसी बेकान पाज़ वो वो अलग है, क्या नाम है भाईया? शेहनाज इंदुस्तानी, नेशनल लीडर आमाधी प्रटी, शेहनाज इंदुस्तानी जी, किस तरह से ताना शाही चल रही है, आप एकट्टा होगा है, पूरा मोधी सरकार के खिलाब, ताना शाही ऐसी चल रही है, कि कहते हैं कि अत अभी तो 303 से 240 आई बीजेपी, फिर भी कुद्रत के संकेत को समझ न पाई बीजेपी, पोल खुले ना संसद में आवाज दबाती बीजेपी, LG EDCBI की धोंस जमाती बीजेपी, जो भी दिल्ली के विकास की राहों को अब रोकेगा, बाहर आया के जिरिवाल तो पेले उसे ह ठोकेगा, बाहर आया के जिरिवाल तो पेले उसे ही ठोकेगा, बाबा साहब की मूरत संसद में तुड़वाती बीजेपी, प्यासी दिल्ली की पाईब लाइन फुडवाती बीजेपी, हर्मों के बन अफरत की दीवार खेचती बीजेपी, नीट का पेपर लीक करा के देश बेचती बीजेपी, तानाशा भी समझ चुका है कौन उसे अब रोकेगा, बाहर आया के जिरिवाल तो पेले उसे ही ठोकेगा, बाहर आया के जिरिवाल तो पेले उसे ही ठोकेगा, EDCBI की आड में साजिश करती BJP मींदों में भी केजरीवाल के नाम से डरती BJP कोट में होती देख जमाने दैशत खाती BJP आयो द्याटू भी पानी में ना शर्माती BJP एरपोर्ट की छत्ता किर गई कौन है जो अब भौकेगा एरपोर्ट की छत्ता किर गई कौन है जो अब भौकेगा बाहर आया केजरीवाल तो पहले उसे ही ठोकेगा और आखरी चीज ये हैं ये सब कुछ प्रपंच भी जेवी कर रही है ये 25 में चुनावाने वाला दिली का आपने तो चार लाइन में जो पूरे हिंदुस्तानी जी ने हिंदुस्तान के जो सारे ज्वलंत मुद्दे हैं जो बड़े मुद्दे हैं उस पर पूरा प्रपंच पूरे ताने पूरे व्यंग कितने वक्त लगा ऐसे तयार करने हैं भई सुबा आदा गंडे में मनाया साथ बज़े मैंने और ये आखरी में बता रहा हूं कि BJP की नियत क्या है वो यह है दिली की सत्ता पाने को तडप रही है BJP दिल एके की सत्ता पाने को तडप रही है BJP खरीद न पाई MLA तो भड़क रही है BJP पीयम बनने पर पी खुश्या मना न पा रही BJP मोदी मोदी के नारे अब लगा न पा रही BJP राम लला का जल्बी चंदा चोरों को न छोड़ेगा बाहर आया केजरीवाल तो पहले उसे ही ठोकेगा बाहर आया केजरीवाल तो पहले उसे ही ठोकेगा तो हम यह किरें केजरीवाल को रहा नहीं किया तो बात पूरे हिंदुस्तान में भी अब फेलेगी जितना भी जनता को तुमने पेला है उससे जदा ये पच्चीस में तुमको भी पेलेगी एक दाना शा का दंश हम जहेल रहे पर आने वाली पीडियाग दभी भी न जहेलेगी और फिर से ये दिल्ली नालंदा की रानी बनेगी फिर से ये दिल्ली रानी नालंदा जैसी बनेगी और केजरीवाल की जाडू प्रचंद पारी खेलेगी तो देखा आप इसी वक्त प्रदर्शन भी शुरू हो चुका है और यहां पर लगातार जो आमाज़ी पार्टी के कारकरता है जो इस प्रदर्शन में आयोए थे उनके नेताओं की अगवाई में प्रदर्शन शुरू हो चुका है लेकिन आगे जो पुलिस फोर्स है वो भी है थोड़ा सा हम आपको यह तस्वीरें दिखा दें यहां से कि किस तरह से मैं अपने कैमरा परसल से कहुँआ तस्वीरें दिखा हैं कि किस तरीके से अब आमाधी पार्टी के कारकरता समर्था कोट फुले सामने सामने हैं और यह जो कूछ है बीजेपी मुक्याला तक होना था आपको बता दें कि इससे पहले जब आमाधी पार्टी की अगवाई में यह जो प्रदर्शन हुआ था तब बीजेपी मुक्याला तक जब जो वरकर्स थे जो पहुंचे थे तो उस वक्त केजरिवाल अंतरिम जमानत पर जेल से बाहर आये हुए थे और इस वक्त आर्विन केजरिवाल जेल में है और जेल से रहाई को लेकर ही लगातार यहां पर प्रदर्शन हो रहा है आप देख सकते हैं कि अपर जडब भी शुरू हो चुकी है यह लगातार जो प्रदर्शन कारी है वो आगे बढ़ने की जिद कर रहा है आगे बढ़ने के आगे कूच करने के लिए जिद पर आरे हैं लेकिन पुलिस कर्मी दिल्ली पुलिस के जवान रैपिड एक्शन फोर्स तमाम जो यहां पर पूरे जो सुरक्षा बल है वो इन सभी क रोकने की पूर्जोर कोशिश कर रहा है आगे बैरिकेडिंग भी लगे हुए है लेकिन आवादवी पार्τα करता और उनके समर्थक के किताब हमें लेकर तो कोई बैणर हाथ में लेकर यहां पर जड़ब हो चुक है और यहां आप हमारे नजर में सब कुछ देख सकते हैं कि तरीके से पिरदर्शन अब आगे बढ़ता जा रहा है लगातार कोशिश की जा रही है दक्ता मुक्की तेज हो चुकी है और पुलिस के जो जवान है वो भी रोकने के लिए पूरी ताकत लगा रहे हैं यहां मैं इस वक्त आहमादी पार्टी के दफ्तर से चंद कदमों की हाथ में बैनर है केजरिवाल को रहा करो समर्तकों ने पूरी ताकत जोग दी है आप जड़ा कैमरे की नजर से हमारे देखते रहे हैं किस तरीके से यहां जड़ब शुरू हो चुकी है जिसमें महिलाएं भी है पुरुष भी है युवा भी है और तमाम लोग आप देख सकत »KidyWL& बी पूरा जिद के साहथ जुनून के साथ आगे बरते जा रहे हैं रुकने को तयार नहीं है मानने को तयार नहीं है और जैसे जैसे आगे बरने की कोशचें की जा रही है वैसे व्यस्वास सुरक्षाबल के तमाम जबान उने पीछे धकेलते जा रहे हैं और आप द तक पुछाने कोशिश कर रहें किस तरीके से यहां पर आप देख सकते हैं कि मैं अपने केमरा पर से कहुँआ थोड़ा इस प्रिदर्शन को थोड़ा तौप एंगल से दिखाएं ताकि एक एक तस्वीर आप हम आरे जो दर्शक हैं वो देख सकें एक भी तस्वीर छूट ले किस तरीके से प्रिदर्शन यहां पर हो रहा है और मैं अपने केमरा पर से कहुआ चारों तरफ का जो मंजर है जो नजारा है वो दिखाएं एक एक तस्वीर को कैमरे में कैद करने की कोशिश करें ताकि हमारे दर्शक और पूरा देश भी देख सकें केजरिवाल की रहाई क को लेकर किस तरह से आहमादवी पार्टी ऑफिस पर प्रिदर्शन शुरू हुआ और उसके बाद बीजेपी मुक्याले की तरफ जैसे ही कूच करने की कोशिश हुई जैसे ही प्रिदर्शन कारी आगे बढ़े उसके बाद दिल्ली की सुरक्षा बल दिल्ली पुलिस तमाम स समाली और उन्हें रोकने की कवायत तेज कर दी है जिसमें महिला सुरक्षा कर्मी भी है पूरी जो राजमाईश हो रही है पूरी ताकत के साथ यह प्रिदर्शन आप देख सकते हैं और फिलाल मैं अपने कैमरा पसंद से कहूंगा कि वह जरा इन तस्वीरों को कैद करते र से लगातार रोक रहे आगे बढ़ने नहीं दे रहे दौन तरस तनातनी का आलम जो है जो आप तस्वीरों के जरीए देख सकते हैं कि किस तरह से यहां पर आरपार की लड़ाई में के जाने वाले हैं के जो पार्टी वर्कर्स हैं कारे करता है वह पीछे हटने को राजी नह सभषब हैं अपने मुख्यमंघ्य कनि रहा보र का लिए Our Partyさん कि एक लिझे लिए लीडर के लिए यहें वोजुनी एक Outto डिशए व君ि दeseने साथ कि जोकते हैं कि सब्सक्राइब दो सब्सक्राइब डेंगर वाले समर्थक के चाहने वाले लोहा ले रहे हैं और यहां पर प्रिदर्शन लगाता बढ़ता जा रहा है और भी लगाता जो तस्वीर है वो सामने आ रही है फिलहाल मैं अपने कैमरा परसंद से कहूंगा कि इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं कि कुछी देर में हमें कु झाली नामस्काइ